Welcome back friend, दोस्तों नमस्कार। इस वीडियो हम लोग देखने वाले मेरे भाई उत्तर प्रदेश पुलिस साठ हज़ार दो सौ चौवालीस एक्सपेक्टेड फाइनल कट ऑफ कितनी जा सकती है, इस वीडियो हम लोग देखने वाले हैं। आर रेडी से मेरे भाई आप लोग देखे होंगे कट ऑफ के ऊपर back to back back to back video बन रही है। देख लीजिए expected final cut off running plus final cut off कितनी जाने वाली है, आप लोग इस वीडियो में देखने वाले हो। इसके पहले जो मेरे भाई वीडियो बनी थी आप लोग देख लिए होंगे, ठीक है, कितनी कट ऑफ जा रही है शिफ्ट वाइज, ठीक भैया। तो अब हम लोग देखने वाले मेरे भाई इस वीडियो में फाइनल कट ऑफ पूरे शिफ्ट को मिला के, ठीक है, पूरे शिफ्ट को मिला के रनिंग प्लस और फाइनल कट ऑफ को सब कुछ देखने के बाद, पूरे शिफ्ट को एनालिसिस करने के बाद मेरे भाई एवरेज कट ऑफ आप सबकी कितनी अब जाने वाली है। अब ये मेरे भाई जो वीडियो आपको दिख रही है ये फाइनल कट ऑफ है, इतनी आप सबकी एक्सपेक्टेड फाइनल कट ऑफ जा सकती है दौड़ प्लस फाइनल कट ऑफ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, सारी जानकारी आपको देते हैं, ठीक मेरे भाई। जो नए बच्चे आए होंगे सबसे पहले चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन बना होगा ऑल, उस पर जाके सेलेक्ट कर दीजिएगा ताकि जैसे यहाँ पे वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए, ठीक मेरे भाई। चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखो स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा उत्तर प्रदेश पुलिस साठ हज़ार दो सौ चौवालीस कट ऑफ दो हज़ार चौबीस D B P S T plus final cut off. Okay, आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे देखते चलो। यहाँ पे देखो मेरे भाई स्क्रीन पे आपको दिख रहा हो, अच्छे से देखते चलो। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं नोट तेईस अगस्त, चौबीस, पच्चीस और उसके बाद तीस, इकतीस, पाँच दिन आप सभी का एग्ज़ाम हुआ था, ठीक मेरे भाई, और दस शिफ्ट में एग्ज़ाम हुआ था। ओके, पाँच दिन दस शिफ्ट में आपका उत्तर प्रदेश पुलिस साठ हज़ार दो सौ चौवालीस पदों के लिए एग्ज़ाम हुआ था। उसके बाद मेरे भाई एग्ज़ाम होने के बाद आप सबकी आंसर की आउट हुई, मतलब जारी होने के बाद। अब आप सबकी फाइनल कट ऑफ कितनी जाने वाली है यहाँ पे देख लीजिए। देखो शिफ्ट वाइज कट ऑफ देखने के बाद अब हम लोग देखने वाले मेरे भाई तेईस तारीख फर्स्ट और सेकेंड, चौबीस फर्स्ट और सेकेंड, पच्चीस फर्स्ट और सेकेंड, तीस फर्स्ट और सेकेंड, इकतीस फर्स्ट और सेकेंड, सब कुछ कट ऑफ देखने के बाद मेरे भाई अब इसका सब कुछ फाइनल एनालिसिस करने के बाद मेरे भाई एवरेज कट ऑफ आप सबकी फाइनल एक्सपेक्टेड दौड़ के लिए प्लस फाइनल कट ऑफ कितनी जाने वाली है इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। क्योंकि इसके पहले मेरे भाई आपको बता चुके थे कि भैया वीडियो आएगी, ठीक है, एनालिसिस करने के बाद पूरी वीडियो आएगी कि भैया आप सबकी अब फाइनल कट ऑफ कितनी जाएगी। उस वीडियो को देख लोगे सारा डाउट पूरा क्लियर पता चल जाएगा कि भैया रिजल्ट से पहले फाइनल कट ऑफ कितनी जाने वाली है। जब आपका रिजल्ट आएगा तो मिला लीजिएगा, ठीक है, फाइनल एक्सपेक्टेड कट ऑफ इतनी ही जाएगी लगभग, ठीक है। चलिए देखते हैं, उसके बाद आगे देखिए। अब यहाँ पे देखो महिला पुरुष, ठीक है, हम लोग दोनों देखने वाले हैं, महिलाओं का और पुरुष। अब हम लोग दोनों का देखने वाले मेरे भाई, महिलाओं का और पुरुष का। ओके, तो यहाँ पे अच्छे से देखो रनिंग के लिए कट ऑफ कितनी जाएगी और फाइनल एक्सपेक्टेड कट ऑफ आप सबकी कितनी जाने वाली है, इस वीडियो हम लोग देखने वाले हैं। देखिए सबसे पहले हम कट ऑफ देखेंगे महिलाओं की।
अब यहाँ पे स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा महिला वर्ग कटाप। सबसे पहले हम महिलाओं को देखेंगे कि आप सबका उत्तर प्रदेश पुलिस साठ हज़ार दो सौ चौवालीस, बीस परसेंट आप सबकी सीट रिजर्व है, तब आप सबकी फाइनल कटाप और रनिंग की कटाप और फाइनल कटाप कितनी जाने वाली है स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। ठीक है, सबसे पहले हम लोग देखेंगे रनिंग की डीबीपीएसटी के लिए आप सबकी कटाप कितनी जाने वाली है। ठीक है, दौड़ के लिए कितनी कटाप जाएगी, उसके बाद जब आप सबकी दौड़ हो जाएगी आपकी फाइनल कटाप कितनी जाएगी, यहाँ पे साइड में देख लो, दोनों दिख रहा होगा। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पे देख लो जर्नल 150 से 155 दौड़ के लिए, ईडब्ल्यूएस 145 से 150, ओबीसी यहाँ देखो 150 से 155 प्लस यहाँ लगा है। ठीक है, इनकी कटाप बढ़ सकती है। यहाँ पे जनरल फीमेल 150 से 155, इनका भी 150 से 155, लेकिन जनरल फीमेल से कटाप इनकी ज़्यादा जा सकती है, देख लेना। ठीक है, इस बार जब कटाप आएगी तो इनकी कटाप ज़्यादा रहेगी। उसके बाद यहाँ देखो एससी कैटेगरी 140 से 145, एसटी कैटेगरी फीमेल 110 से 115, दौड़ के लिए आप सबकी इतनी कटाप जाने वाली है फीमेल। ओके, उसके बाद फाइनल कटाप कितनी जाएगी, अब आप सबकी फाइनल कटाप कितनी जाएगी, यहाँ पे देखो स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा सामने ही। ठीक है, यहाँ ए है रनिंग कटाप, ए है फाइनल कटाप। यहाँ पे देखो महिलाओं की फाइनल कटाप कितनी जा रही है जनरल में, यहाँ देखो जनरल कैटेगरी फीमेल 155 से 160 नंबर आपका बनेगा, आपको एक सीट मिल जाएगी। ठीक है, फाइनल selection आप सबका हो जाएगा विथ नॉर्मलाइजेशन है। ईडब्ल्यूएस 150 से 155 फाइनल selection, ओबीसी 155 से 160, थोड़ा सा बढ़ सकता है इनका। ठीक है, एससी कैटेगरी 145 से 150, एसटी कैटेगरी फीमेल 115 से 120 फाइनल एक्सपेक्टेड cut off है। ठीक, ये रनिंग cut off है, ओके, और ये फाइनल cut off है फीमेल। स्क्रीन पे अच्छे से दिख रहा होगा, अच्छे से आप लोग देख लिए होंगे। फीमेल वर्ग आप सबकी कट ऑफ कितनी जाने वाली है स्क्रीन पे आपके सामने पेश कर दिया हूँ, अच्छे से आप लोग देख चुके होंगे। ठीक है, अब हम लोग देखने वाले हैं पुरुष वर्ग में कितनी कट ऑफ जाने वाली है, चलिए देखते हैं। अब यहाँ पे स्क्रीन पे देख लीजिए पुरुष वर्ग कट ऑफ कितनी जाने वाली है, स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा। ठीक है, यहाँ पे देखो इधर आपके लिए दौड़ की कट ऑफ है और इधर आपको दिख रहा होगा फाइनल एक्सपेक्टेड cut off कितनी जाने वाली है। पुरुष वर्ग आप लोग देख सकते हैं। ठीक है, पुरुष वर्ग आप लोग कट ऑफ को देख लीजिए। अब यहाँ पे देखिए जनरल मेल कैंडिडेट 190 से एक सौ पंचानवे दौड़ के लिए, ठीक है, 300 में विथ नॉर्मलाइजेशन। उसके बाद यहाँ देखो ईडब्ल्यूएस 180 से 185, ओबीसी 185 से 190 दौड़ के लिए, एससी कैटेगरी मेल कैंडिडेट 165 से 170, एसटी कैटेगरी 140 से 145, ये दौड़ के लिए जाएगी। ठीक है, डीबीपीएसटी के लिए। ये आप सबकी cut off डीबीपीएसटी मतलब दौड़ के लिए। अब फाइनल cut off कितनी जाएगी स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, वो भी देख लीजिए। यहाँ पे देखो जनरल मेल कैंडिडेट एक सौ पंचानवे से 200, ठीक है, उसके बाद ईडब्ल्यूएस एक सौ पचासी से एक सौ नब्बे, ओबीसी एक सौ नब्बे से एक सौ पंचानवे, एससी कैटेगरी 170 से 175, एसटी कैटेगरी 145 से 150। फाइनल एक्सपेक्टेड कट ऑफ इतनी जा सकती है पुरुष वर्ग, ठीक मेरे भाई। उसके बाद यहाँ देखो आपको दिख रहा होगा प्लस माइनस टू। अब यहाँ देखो सभी में लगा है प्लस माइनस दो। प्लस माइनस दो का मतलब ये है जो कट ऑफ आप सबको स्क्रीन पे यहाँ पे दिख रही होगी इसमें से प्लस दो नंबर बढ़ सकता है या फिर दो नंबर घट सकते हैं कट ऑफ, ठीक है। इसी में से जो कट ऑफ आपको स्क्रीन पे दिख रही इन्हीं में से प्लस दो नंबर घट सकता है या फिर प्लस दो नंबर बढ़ सकता है। बस यही इतनी कट ऑफ आप सबकी जाने वाली है। स्क्रीन पे आप लोग अच्छे से देख लो, ठीक है। इधर है रनिंग की कट ऑफ, ठीक है, ये सब रनिंग कट ऑफ है, यहाँ पे देख सकते हैं रनिंग। और यहाँ पे इधर जो दिख रही है ये फाइनल कट ऑफ है। वीडियो कैसी लगी कमेंट कर देना। फाइनल वीडियो बना चुका हूँ मेरे भाई, एक्सपेक्टेड फाइनल कट ऑफ कितनी जाएगी साठ हज़ार दो सौ चौवालीस पदों के लिए। स्क्रीन पे आपके सामने दोनों मेल और फीमेल की वीडियो अच्छे से पेश कर चुका हूँ, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, थैंक यू, धन्यवाद।